अपना जो है तीन कर्तव्य नहीं भूलना चाहिए। पहला कर्तव्य ये होना चाहिए मेरे भाई, जब भी लोकतंत्र का त्यौहार आए, हम लोग जिस पार्टी को चाहे, जिस नेता को हमारा मन करे, जो भी हमें अच्छा लगता हो, हम लोग जाकर पहले अपना वहाँ मतदान करें। मतदान करने के बाद जो भी चुनकर आता है सरकार, चाहे हम उसे वोट दिए हों या न दिए हों, उसे हमें स्वागत करना चाहिए, उसे हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। दूसरा हमारा सबसे बड़ा कर्तव्य यह है मेरे भाई कि हम अगर टैक्स देने लायक हैं तो हम सरकार को समय समय पर अपना टैक्स दें। और जो तीसरा सबसे बड़ा जो है इस पर हमारा कर्तव्य बनता है मेरे भाई कि सरकार से सवाल पूछना। सरकार अगर कुछ भी अच्छा कार्य कर रही है तो हमें उसकी तारीफ करनी चाहिए, क्योंकि तारीफ हर किसी को अच्छा लगता है। तारीफ एक ऐसी चीज़ होती है जो हर एक इंसान को जो है अपना उसका मनोबल बढ़ाता है। लेकिन अगर यही सरकार कुछ भी अगर गलत कर रही है, स्वार्थपूर्ण राजनीति कर रही है या फिर अपने मनमाने ढंग से नीतियां बना रही है, तो इसके बारे में हम सब लोग, चाहे उस सरकार को वोट दिए हों, चाहे उसके सपोर्टर हों, चाहे विरोधी हों, हम सबको उसका जो है मिलकर विरोध करना चाहिए। क्योंकि जब तक सरकार का विरोध ही लोग जिंदा रहेंगे, ये मान लीजिए तभी तक लोकतंत्र जिंदा रहेगा। और जिस दिन सरकार का विरोध करने वाले खत्म हो गए, सरकार के विरोधी खत्म हो गए, आप यकीन से मान लीजिए ये कि उस दिन लोकतंत्र जो है, लोकतंत्र की जो खूबसूरती है अपने देश की, ये चीज़ खत्म हो जाएगी। तो मेरे भाई, जैसे अभी आप लोगों ने देखा, एक Neha Singh Rathore, एक अतनी सी लड़की बेचारी जो महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, इन सभी मुद्दों पर, सामाजिक मुद्दों पर अपना गीत के माध्यम से प्रस्तुति लाती थी समाज में, समाज को और सरकार को एक आईना दिखाती थी, उनकी कमियों को निगरानी करती थी, उसे जो है नोटिस देकर चुप करा दिया गया। तो मेरे भाई, ये लोकतंत्र में कहाँ है? हमें तो संविधान में अधिकार दिया गया है कि हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी है, हम सब एक संवैधानिक तरीके से अपना विरोध जता सकते हैं। लेकिन ऐसा जब हो गया, एक सिंगर जो है संवैधानिक तरीके से अपना जो है सामाजिक मुद्दों को नहीं उठा सकती, तो ये कहाँ का लोकतंत्र है, ये कहाँ तक न्याय है? तो इसलिए मेरे भाई, जब सब लोग, जब तक उसके किसी भी सरकार के वोटर और सपोर्टर मिलकर किसी का विरोध नहीं करेंगे, तो अब तक सरकार को जो है कान में जू नहीं रहेगी। क्योंकि सरकार को पता है कि ये लोग जो हमारा विरोध कर रहे हैं, ये तो हमारे विरोधी हैं, इनके विरोध करने से हमारा कुछ नहीं उखड़ने वाला है। जब तक वोट देने वाले इसके खिलाफ नहीं आएंगे, तब तक सरकार के कान में जू नहीं रहेगी। तब जाके उनके समझ में आएगा कि भैया ये तो हमारा वोटर है, हमारा विरोध कर रहा है, तो हमें कुछ न कुछ जो है अच्छा निर्णय, इनकी बातों को सुनना चाहिए, कुछ अच्छा सोचना चाहिए, कुछ अच्छा करना चाहिए, कुछ अच्छी रणनीति बनानी चाहिए। तो ये सभी होती है मेरे भाई। विरोध करना एक लोकतंत्र की खूबसूरती होती है। एक संवैधानिक तरीके से हर आदमी जब तक विरोध करता है, विरोध का मतलब ये होता है कि सरकार को कमियां दिखाना, सरकार की जो आपके सामने, आपको कोई भी हो, चाहे आम इंसान हो, चाहे पत्रकार हो, कोई भी हो, वो सरकार का यदि आलोचना कर रहा है, सरकार की कमियां गिना रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो अपनी स्वार्थपूर्ण जो है बातें कर रहा है, वो भाई जनता की ही बात कर रहा है ना, क्या कमी है सरकार की वो तो दिखाना चाह रहा है। तो ये होता है यहाँ पर।